Tirath Raj Sammed Shikhar है शाश्वत सिद्ध क्षेत्र जग में। एक बार जो करे वंदना वह भी पुण्यवान सच में।
वह भी पुण्यवान सच में।
ऊंचा पर्वत पार्श्वनाथ हिल नाम से जाना जाता है। जिन शासन का सबसे पावन तीर्थ माना जाता है।
तीर्थ माना जाता है।
जब प्रत्यक्ष करे यात्रा उस पुण्य का वर्णन क्या करना, लेकिन प्रतिदिन भी परोक्ष में गिरि का ध्यान किया करना।
गिरि का ध्यान किया करना।
जब प्रत्यक्ष करे यात्रा उस पुण्य का वर्णन क्या करना, लेकिन प्रतिदिन भी परोक्ष में गिरि का ध्यान किया करना। आंख बंद कर करो कल्पना मेरी यात्रा शुरू हुई। प्रातः काल चले सब यात्री जय जयकारा शुरू हुई।
जय जयकारा शुरू हुई।
एक हाथ में छड़ी दूसरे में चावल की झोली है। ज्यादातर सब पैदल हैं पर किसी किसी की डोली है।
किसी किसी की डोली है।
एक हाथ में छड़ी दूसरे में चावल की झोली है। ज्यादातर सब पैदल हैं पर किसी किसी की डोली है। कभी न चलने वाले भी हिम्मत कर पर्वत पर चढ़ते हैं। पारस प्रभु के पास पहुँचने हेतु कदम बढ़ चलते हैं।
हेतु कदम बढ़ चलते हैं।
चढ़ते चढ़ते 8 किलोमीटर पथ जब तय होता है, दाएं हाथ तरफ एक चौपड़ा कुंड दर्शन का होता है।
कुंड दर्शन का होता है।
चढ़ते चढ़ते 8 किलोमीटर पथ जब तय होता है, दाएं हाथ तरफ एक चौपड़ा कुंड दर्शन का होता है। वहाँ दिगंबर Jin मंदिर संस्कृत की अमिट धरोहर है। पार्श्वनाथ चंद्र प्रभु बाहुबली की मूर्ति मनोहर है।
उनकी मूर्ति मनोहर है।
उस मंदिर में रुक कर अपने प्रभु का दर्शन कर लेना। सुंदर बनी धर्मशाला में इच्छा हो तो ठहर लेना।
इच्छा हो तो ठहर लेना।
उस मंदिर में रुक कर अपने प्रभु का दर्शन कर लेना। सुंदर बनी धर्मशाला में इच्छा हो तो ठहर लेना। मंदिर दर्शन करके फिर यात्रा प्रारंभ करो अपनी। बाएं हाथ चलो चढ़कर जहाँ गौतम स्वामी टोक बनी।
गौतम स्वामी टोक बनी।
यहाँ पहुँच कर ठंडी ठंडी हवा थकान मिटाती है। गणधर चरण वंदना से यात्रा की शक्ति आती है।
यात्रा की शक्ति आती है।
यहाँ पहुँच कर ठंडी ठंडी हवा थकान मिटाती है। गणधर चरण वंदना से यात्रा की शक्ति आती है। प्रथम टोक यह हुई पास में, द्वितीय टोक कुंथु जिनकी। तीर्थ कर्म में यह पहली टोक नमो कुंथु प्रभु की।
टोक नमो कुंत प्रभु की।
इन टोकों के दर्शन से उपवास का फल प्रारंभ हुआ। त्रय प्रदक्षिणा देने से आगे शुभ गति का बंध हुआ।
आगे शुभ गति का बंद हुआ।
इन टोकों के दर्शन से उपवास का फल प्रारंभ हुआ। त्रय प्रदक्षिणा देने से आगे शुभ गति का बंध हुआ। शुभ भावों से आगे बढ़कर टोक तीसरी आती है। श्री नमिनाथ जिनेश्वर की वंदना सहज हो जाती है।
वंदना सहज हो जाती है।
चौथा नाटक कूट तीर्थ कर अरहनाथ का आया है, जहाँ करोड़ों मुनियों ने भी तप कर शिव पद पाया है।
तप कर शिव पद पाया है।
चौथा नाटक कूट तीर्थ कर अरहनाथ का आया है, जहाँ करोड़ों मुनियों ने भी तप कर शिव पद पाया है। वंदन कर आगे बढ़ने से मुल्लीनाथ के चरण मिले। आगे छठे टोक पर श्री श्रेयांसनाथ पद कमल मिले।
श्रेयांसनाथ पद कमल मिले।
इन सब का वंदन कर मैंने सिद्ध शिला को नमन किया। वहाँ विराजे सिद्धों को अपने मन में ही स्मरण किया।
अपने मन में ही स्मरण किया।
इन सब का वंदन कर मैंने सिद्ध शिला को नमन किया। वहाँ विराजे सिद्धों को अपने मन में ही स्मरण किया। थकना नहीं अब पुष्प दंत की सप्तम टोक पे चलना है। आगे चढ़ने हेतु वहीं से आत्म शक्ति भरना है।
आत्म शक्ति भरना है।
हे भव्यात्मन अब 10वीं चंद्र प्रभु टोक पे चलना है। पहले दौड़ दौड़ कर उतरो, फिर ऊंचाई चढ़ना है।
फिर ऊंचाई चढ़ना है।
हे भव्यात्मन अब 10वीं चंद्र प्रभु टोक पे चलना है। पहले दौड़ दौड़ कर उतरो, फिर ऊंचाई चढ़ना है। चंद्र प्रभु मंदिर में जाकर चरण वंदना करना है। अपने सारे सुख दुख को प्रभु चरण बैठ कर कहना है।
चरण बैठ कर कहना है।
अब 11वीं टोक पे चलकर ऋषभ देव को नमन करो। गिरी कैलाश से मुक्त हुए यहाँ उनके चरण चिन्ह प्रणमो।
उनके चरण चिन्ह प्रणमो।
अब 11वीं टोक पे चलकर ऋषभ देव को नमन करो। गिरी कैलाश से मुक्त हुए यहाँ उनके चरण चिन्ह प्रणमो। श्री शीतल जिनवर की है 12वीं टोक प्रसिद्ध कही। मन वच तन से वंदन कर पाओ यात्रा का पुण्य सही।
पाओ यात्रा का पुण्य सही।
श्री अनंत तीर्थंकर का 13वां कूट स्वयंभू है। उनके चरणों में श्रद्धायुत शीश झुका कर वंदूं मैं।
शीश झुका कर वंदो मैं।
श्री अनंत तीर्थंकर का 13वां कूट स्वयंभू है। उनके चरणों में श्रद्धायुत शीश झुका कर वंदूं मैं। संभव जिनवर का 14वां धवल कूट माना जाता। वासु पूज्य जिनका 15वां टोक सभी को सुखदाता।
टोक सभी को सुखदाता।
इनको वंदन कर आगे अभिनंदन प्रभु के पास चलो। बंदर चिन्ह सहित उन प्रभु की टोक पे बंदर से ना डरो।
टोक पे बंदर से ना डरो।
इनको वंदन कर आगे अभिनंदन प्रभु के पास चलो। बंदर चिन्ह सहित उन प्रभु की टोक पे बंदर से ना डरो। अभिनंदन के चरणों में कर नमन चलो जल मंदिर तक। चढ़ो वहां से जहां है गौतम गणधर प्रभु की टोक प्रथम।
गणधर प्रभु की टोक प्रथम।
फिर 17वीं टोक से अपनी अगली यात्रा करना है। धर्मनाथ प्रभु के चरणों में नमन सभी को करना है।
नमन सभी को करना है।
फिर 17वीं टोक से अपनी अगली यात्रा करना है। धर्मनाथ प्रभु के चरणों में नमन सभी को करना है। सुमतिनाथ का 18वां टोक है अविचल कूट कहा। 9 करोड़ 32 लाख उपवास का फल मिलता है यहाँ।
उपवास का फल मिलता है यहाँ।
19वां है टोक शांति जिनका जो यहाँ से मोक्ष गए। 9 करोड़ से अधिक मुनि इस कुंद कूट से मोक्ष गए।
इस कुंद कूट से मोक्ष गए।
19वां है टोक शांति जिनका जो यहाँ से मोक्ष गए। 9 करोड़ से अधिक मुनि इस कुंद कूट से मोक्ष गए। शांतिनाथ के सब मुनियों को श्रद्धा से है नमन किया। पुनः 20वीं टोक पे जाकर वीर प्रभु की शरण लिया।
वीर प्रभु की शरण लिया।
श्री सुपार्श्व तीर्थंकर 21वीं टोक पे राजे हैं। कहते हैं यहाँ की मिट्टी से रोग सभी मिट जाते हैं।
रोग सभी मिट जाते हैं।
श्री सुपार्श्व तीर्थंकर 21वीं टोक पे राजे हैं। कहते हैं यहाँ की मिट्टी से रोग सभी मिट जाते हैं। इनका वंदन करके पास में विमल नाथ की टोक चले। 22वीं इस टोक को नम कर अजितनाथ के निकट चले।
अजितनाथ के निकट चले।
थके कदम से 23वीं इस टोक का वंदन कठिन तो है, लेकिन यात्रा पूरी करने का शुभ भाव हृदय में है।
का शुभ भाव हृदय में है।
थके कदम से 23वीं इस टोक का वंदन कठिन तो है, लेकिन यात्रा पूरी करने का शुभ भाव हृदय में है। धीरे धीरे चढ़कर आखिर अजितनाथ तक पहुँच गए। उन चरणों में नमन किया फिर नेमिनाथ जी प्राप्त हुए।
प्रेमीनाथ जी प्राप्त हुए।
इस 24वीं टोक पे नेमिनाथ चरण को नमन किया। पारसनाथ प्रभु पाने हेतु फिर मैंने गमन किया।
पाने को मैंने गमन किया।
इस 24वीं टोक पे नेमिनाथ चरण को नमन किया। पारसनाथ प्रभु पाने हेतु फिर मैंने नमन किया। स्वर्ण भद्र यह टोक है अंतिम यात्रा पूर्ण यहाँ होती। पार्श्वनाथ का पूजन करके मन संतुष्टि यहाँ होती।
मन संतुष्टि यहाँ होती।
कुछ क्षण ध्यान करो फिर नीचे गुफा में स्थित चरण नमो। खुशी खुशी वंदना पूर्ण कर पर्वत से नीचे उतरो।
पर्वत से नीचे उतरो।
कुछ क्षण ध्यान करो फिर नीचे गुफा में स्थित चरण नमो। खुशी खुशी वंदना पूर्ण कर पर्वत से नीचे उतरो। यही वंदना आत्मा की भव्यत्व शक्ति बतलाती है। तभी चंदनामती सभी में भक्ति स्वयं आ जाती है।
भक्ति स्वयं आ जाती है।
भगवन इस सम्मेद शिखर का पुनः पुनः दर्शन पाऊं, यही भावना है मन में सिद्धों के गुण में रम जाऊं।
सिद्धों के गुण में रम जाओ।
भगवन इस सम्मेद शिखर का पुनः पुनः दर्शन पाऊं, यही भावना है मन में सिद्धों के गुण में रम जाऊं। इसी क्षेत्र से कभी मुझे निर्वाण धाम भी मिल जावे। सिद्धि भक्ति मेरे जीवन में सिद्ध अवस्था दिलवाए।
सिद्ध अवस्था दिलवाए, सिद्ध अवस्था दिलवाए, सिद्ध अवस्था दिलवाए।